पालक की सब्जी पराठे तो आपने बहुत बार बनाया होगा, पर आज मैं आपके लिए पालक की ऐसी नई recipe लेकर आई हूँ जो आज से पहले आपने कभी नहीं ट्राई किया होगा। तो चलिए देखते हैं इसको बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हम लस्सी लेंगे। लस्सी की जगह पर आप यहाँ पर छाछ का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप दही भी यहाँ पर ले सकते हैं। तो अब इसमें हम आधा कप बेसन डालेंगे और बेसन डालने के बाद इसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स करना है। अब हम इसमें आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच धनिया का पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच इसमें जीरा का पाउडर डालेंगे और आधी छोटी चम्मच से कम हम काली मिर्च का पाउडर डालेंगे और इसमें गरम मसाला भी डाल देंगे और अच्छी तरीके से इसको हम मिक्स कर लेंगे। अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए तो आधी चम्मच हम जीरा डालेंगे, आधी चम्मच इसमें हम सौंफ डालेंगे और आधी चम्मच से थोड़ा सा कम हम अजवाइन डालेंगे और आधी चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें हम मंगरेल डालेंगे, इसको आप कलौंजी भी कह सकते हैं। और आधी छोटी चम्मच से थोड़ा सा कम इसमें हम मेथी के दाना डालेंगे और दो सूखी लाल मिर्च इसमें हम डाल देंगे और थोड़ा सा इसमें हम करी पत्ता भी डाल देंगे। इसको अच्छे तरीके से हम भून लेंगे और जब ये भून जाए तब इसमें हम गोभी डाल देंगे और साथ में इसमें हम कच्चे आलू को भी डाल देंगे और सभी सब्जियों को अच्छी तरीके से हमें भूनना है और फिर इसको हमें ढक कर सात से आठ मिनट तक पकाना है। बीच में आप एक दो बार चेक भी कर सकते हैं कहीं सब्जी जल ना जाए। तो देखिए आप देख सकते हैं जो सब्जियां अच्छी तरीके से गल चुकी हैं। तो अब इसमें हम पालक डाल देंगे और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसको हमें ढक कर तीन से चार मिनट तक पकाना है। तो देखिए तीन से चार मिनट हो चुका है और ये पालक अच्छी तरीके से गल गया है। और अब हम इसमें लस्सी और बेसन का जो घोल तैयार किया था इसको हम इसमें डाल देंगे। अच्छी तरीके से इसको हमें मिक्स कर लेना है और इसमें एक गिलास हमें पानी डाल देना है। तो आप देख सकते हैं जो कढ़ी है वो अभी पतली है, पर इसको जैसे ही हम पकाएंगे ना तो ये बाद में गाढ़ी हो जाएगी। तो इसमें ना हमें एक उबाल आने देना है। तो देखिए आप देख सकते हैं कढ़ी में उबाल आ गया है। तो इसको हमें एक दो बार अच्छी तरीके से चला देना है। कढ़ी को हमें लगातार चलाते जाना है। और अब इसमें हम नमक डाल देंगे। अच्छे से इसको हमें मिक्स कर देना है। और अब इसको हमें मीडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट पकाएंगे। आप देखेंगे कि बाद में जो कढ़ी है ना अपने आप ही गाढ़ी होनी शुरू हो जाएगी। तो देखिए आप देख सकते हैं जो कढ़ी है वो पहले से गाढ़ी हो चुकी है। तो बस इसको मैं ज़्यादा गाढ़ा नहीं करना है, क्योंकि जैसे ही ठंडा होगा ना तो और ज़्यादा ये गाढ़ा हो जाएगा, क्योंकि हमने इसमें बेसन का इस्तेमाल किया है। तो बस इसी स्टेज पर हम इसमें नींबू के रस डालेंगे। अगर आपकी दही, छाछ या लस्सी खट्टी ना हो तब आप नींबू इसमें डालिए, अगर खट्टी है तो आप नींबू मत डालिए। और नींबू हमेशा हमें लास्ट में ही डालना है, क्योंकि अगर हम पहले डालेंगे ना तो हमारी जो दही होगी चाहे छाछ होगी ना वो फट सकती है, इसलिए हमें हमेशा लास्ट में रखना है। उसको अच्छी तरीके से हमें मिक्स कर लेना है और गैस को हम बंद कर देंगे।
तो देखिए हमारे पालक वाली कढ़ी बनकर तैयार हो चुकी है। तो पालक की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार ही खाया होगा, एक बार पालक की ये कढ़ी बनाकर देखिए, ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अगर आप एक बार ये कढ़ी बना लेंगे ना तो पकौड़े वाली कढ़ी बनाना आप छोड़ देंगे और हमेशा यही बनाएंगे, इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो एक बार इस recipe को ज़रूर ट्राई करिए और सभी को खिलाइए, सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी।